देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2024 के चुनाव से पहले किसानों के चेहरे पर खुशी दी है और वो खुशी भारत रत्न के रूप में दी गई है, क्योंकि तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के समय में 2 जनवरी सन उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न देने की स्थापना हुई थी और ये भारत रत्न जीवित व्यक्तियों को देने की स्थापना की गई थी, लेकिन मरणोपरांत देने की जो स्थिति, जो स्थापना हुई वो 1955 में हुई। तो 1955 के बाद से लेकर के भारत में कई ऐसे राष्ट्रीय सेवक रहे जिनको भारत रत्न से नवाजा गया और आज किसानों के मसीहा Chaudhary Charan Singh को भारत रत्न से नवाजा गया है। और इस वक्त मेरे साथ किसानों की आवाज़ उठाने वाले भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष Naresh Tikait मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। टिकैत साहब जी, राम राम, क्या हाल है आपके?
जी राम राम जी। बढ़िया है जी, ठीक है।
अच्छा, जैसा चेहरे पर खुशी आ रही है और भारत रत्न की बात चल रही है कि Chaudhary Charan Singh जी को भारत रत्न दिया गया है, तो कैसा लग रहा है?
वो एक है जो मैं हमारे बुजुर्ग है, हमारे सम्मानित है और उन्होंने सरकार ने ध्यान करा, जो फिलहाल सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, उन्होंने अच्छी सोच देखी कि भाई बढ़िया मौका है, दो दो हज़ार चौबीस के चुनाव है, तो इस तरह के वो करके तो उन्होंने ये बढ़िया अच्छा दांव खेला और कहीं ना कहीं इसका फर्क पड़ेगा।
जी।
लोगों के चेहरे पर कहीं ना कहीं खुशी तो है। खैर इसमें तो इसका तो कोई भी विरोध नहीं करना है, कोई पार्टी कोई विरोध नहीं करने के, तो अच्छी बात है इन्होंने ये सम्मान दे के भारत रत्न दिया जो इसे तो अच्छा ही कहा जाएगा, बढ़िया ठीक है।
तो क्या आप लोगों के द्वारा पहले भी भारत रत्न देने की मांग उठाई गई थी?
हाँ, कई बार।
कब?
ये तो टिकैत साहब के ज़माने ते उठ रही और हमने भी कई बार उठाई। इसमें Chaudhary Charan Singh जी को भारत रत्न की है और जो जाट आरक्षण वाली बात है इसमें इसमें भी उठाई। दिल्ली में कई बार ये हुई, पंचायत हुई।
हम्म। अच्छा टिकैत साहब, जैसे कि अभी रालोद अध्यक्ष है जयंत चौधरी, वो बीजेपी में जाने की सुगबुगाहट उनकी लगभग 95% तय हो गई है, अभी 5% कंफर्म नहीं है। लेकिन क्या आपको लगता है कि बीजेपी में जाने के बाद वो किसानों की जैसे पहले बात उठा दिया करते थे, अब उसी तरीके से उठा पाएंगे?
भाई एक तो है बात, एक गांठ तो लग जा,
हम्म।
एक धागा हो, धागा जो टूट जा और फिर गांठ लगे तो गांठ तो लग जा।
हम्म।
वैसे इस बीजेपी में ज़्यादा सम्मान तो है नहीं।
अच्छा।
हाँ देखो, इसमें तो कोई दो राय नहीं, ठीक है, अपनी सोच है, बच्चा है वो, हमें मैं तो, तो उम्र में काफ़ी छोटा है, तो सम्मान ज़्यादा नहीं बीजेपी में किसानों का। ये तो अपने भाई सरकार तो बन जा, हम नहीं कहते सरकार तो बन जा, कोई ठीक है बनते है,
हम्म। हाँ, सरकार तो बनती रहती है और जाती रहती है। हाँ।
पर देश टूट जाएगा, देश टूटने के कगार पे है। सरकार तो बन जा, सरकार को बना के अपनी ढपड़ी नहीं बजानी चाहती।
हम्म।
जो इनके वादे है, जो वो है, जो किसान किसानों के प्रति वो है, जवानों के प्रति वो है, तो कहाँ कहाँ की बात उठावे। <laughs> तेरह महीने का, साढ़े तेरह महीने का आंदोलन है, साढ़े सात सौ किसान शहीद हो गए, कोई उनकी भी प्रधानमंत्री ने आज तक दो शब्द भी नहीं बोले।
हम्म।
बोलना तो चाहता, देश के प्रधानमंत्री है मैं भी जी।
अच्छा, हाँ, आपने एक अभी बात कही है कि देश टूट जाएगा, तो दर्शक ये समझना चाह रहे हैं कि देश कैसे टूट जाएगा।
हाँ, देश तो टूट जाएगा। इन्होंने रेल बेच दी, हवाई जहाज बेच दिए, हवाई अड्डे बेच दिए, लाल किला बेच दिया। लाल किले में हम जा रहे थे, वहाँ से एक टिकट तो शायद तीस पैंतीस रुपए का है, फिर भीतर जाके देखा कि इन्हें भाई एक सौ अस्सी रुपये का एक टिकट है। हमने कहा भाई यू यू क्या, हम तो गांव में सुन रहे थे, वाकई तो बिल्कुल हकीकत है।
अच्छा,
दो टिकट, एक टिकट मेन गेट पे मिले, फिर वहाँ कहने यहाँ तो अगर यहाँ टिकट लोगे तो एक सौ अस्सी रुपये का यहाँ है, तो लाल किला नहीं बिक गया।
तो इसलिए देश टूट जाएगा।
हाँ, देश ऐसा देश में देश में रखा क्या
अच्छा, ठीक है साहब, थोड़ा ये बताइए, अभी आपने कहा कि जब आपके पिताजी थे उनके सामने भी भारत रत्न देने की पूर्व प्रधानमंत्री चरण सिंह जी को बात उठाई गई कि उनको भारत रत्न से नवाजा जाए। पहले कांग्रेस की सरकार रही, लगभग दस साल हो गए बीजेपी की सरकार रही, तो क्या बीजेपी को अभी दस साल ये समझने में लग गए कि वो राष्ट्रीय सेवक थे पूर्व प्रधानमंत्री?
ये क्या बात ही नहीं। दो हज़ार चौदह में ये, ये दो हज़ार चौबीस में ये सुध आई क्या कि भाई Chaudhary Charan Singh को भारत रत्न दिया जा।
हम्म।
चलो ठीक है, हम इसका वो नहीं करते विरोध, पर जो कुछ ये पहले द, दस साल हो गए ना, ये सब तो बैठ तुषार कहना चाहता है ना। प्रधानमंत्री का तो सभी सम्मान करे, तो उनका Chaudhary Charan Singh जी का इन्हें दो हज़ार चौदह में ही करना चाहता, लो भाई हमने ये सब तो पहले कर दी, दो कदम उठाना चाहता।
यानी कि अब से दस साल पहले कदम उठा लेना चाहिए था। हम्म।
और दो हज़ार चौदह में इन्होंने गन्ने की घोषणा करी थी, भाई प्रधानमंत्री ने कहा था जो हमारी सरकार बन गई हम साढ़े चार सौ रुपये का रेट देना। क्यों प्रधानमंत्री झूठ क्यों बोल रहे भाई?
हम्म।
प्रधानमंत्री पे क्या मजबूरी है झूठ बोलने की? उन्होंने दो हज़ार चौदह में कहा था और हमने कहा भाई किसान खुशहाल हो जाएगा, ठीक रहेगी बातचीत, साढ़े चार सौ का रेट हो जाएगा। क्या आखिर को हमारी हुआ नहीं है, हमारी मांग
तो अब अब कितना रेट है?
तीन सौ सत्तर का है।
हाँ तीन सौ सत्तर नहीं और तो उसमें तो वो तो है, वो तो जो कुछ है किराया है, छोला ही है, चालीस पैंतालीस रुपए की, पचास की डीजल है, कोरोजन है, पता नहीं कितने अड़गम।
अच्छा अध्यक्ष जी तीन सौ सत्तर का रेट है, साढ़े चार सौ रुपये की आप लोगों द्वारा मांग की गई थी। ऐसा तो नहीं कि उत्तर प्रदेश में अस्सी लोकसभा सीट है और अस्सी रुपये का फ़र्क आ रहा है, ये भी तो कहीं राजनीतिक मुद्दा नहीं है।
अरे नहीं, किसान कहाँ राजनीति, किसान को तो वही फुर्सत नहीं, वोट आट जहाँ जिसकी जिम्मा वे दे ले, हमें ओटू का भी कोई वो नहीं। पर एक तो बता किसानों को उस तरह ना देखा जा, वोट तो ना देखा जा, किसानों की समस्याओं का देखना चाहो।
अच्छा जयंत जी, अभी जैसे बीजेपी में जाने की बात चल रही, बात फंसी हुई है मुजफ्फरनगर सीट पे और आप भी मुजफ्फरनगर जनपद के ही रहने वाले हैं, तो क्या फ़र्क पड़ेगा अगर मुजफ्फरनगर सीट जयंत जी के पाले में चली जाती है और अगर नहीं जाती है तो क्या फ़र्क पड़ेगा?
भाई हमें नहीं पता, हम तो वोट आट दे देंगे जहाँ जिसकी जिम्मा वहाँ, हमें नहीं पता, कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये तो ये, ये बालियान है, संजीव बालियान, ये दस साल तो ही हुई तो है, ये हुई जीत जगह या और कोई जीत जगह तो क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है।
हम्म।
इन्हें सुनने चाहे, इन्हें जन समस्या सुनने चाहे, ये नहीं है कि भाई ये ये बनतुई एमपी बनतुई या विधायक बनतुई, इन ये बनने के साथ में जनता को नजरअंदाज करे, ऐसा नहीं चाहता।
ठीक है, सब वोट वाट तो आप जहाँ दोगे दो ही दोगे, लेकिन आपके ऊपर जो है ना किसानों की भी जिम्मेदारी है, तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपके ऊपर है, समाज आपको देखता है, आपसे सीख लेता है।
हम्म।
तो आने वाले समय में 2024 का चुनाव है, खाली वोट वाट से काम नहीं चलने का, लेकिन सोचना पड़ेगा।
नहीं, हमें राजनीति में फायदे का सौदा नहीं, हम तो यही अपना रोक करोड़ा सा करो जाएंगे भाई, किसानों की समस्या है उसे उठाओ जाएंगे, सच्चे दिल तो उठाओ जाएंगे। हमें हमें खुद नहीं पता हम किस पार्टी में किसा वोट देंगे, बिल्कुल हकीकत बताओ, हम खेत में बैठे हमने भी लोग कोई चुना ही नहीं बा किसा वोट दे।
हम्म।
केले को मुझे अधिकार है, मैं देखो मैं मेरा जी नहीं मानता वोट देने को भी जी नहीं मानता। इनके जो कथनी में और करने में फर्क है, क्यों कर रहे हैं ऐसा? प्रधानमंत्री जी है बहुत बड़े उस पर है, हम उनका प्रधानमंत्री जी का हम सर नीचा नहीं झुकाते। प्रधानमंत्री हमारे प्रधानमंत्री हमारे सम्मानित है, पर एक तो, तो जनता को भी तो देखने चाहिए,
जयंत जी ने कहा भारत रत्न देने पर कि दिल जीत लिया मोदी जी ने, दिल जीत लिया। उधर मायावती जी कह रही है कि किसानों को मसीहा, जो किसानों के मसीहा आए उनको अगर भारत रत्न दिया गया बहुत अच्छी बात है। अखिलेश जी भी कह रहे हैं कि किसानों के मसीहा को भारत रत्न दिया गया अच्छी बात है। मायावती सवाल उठा रही है कि कांशीराम जी को भी भारत रत्न मिलना चाहिए।
मिलना चाह, मिलना चाह कोई हम, हम किसी को उसमें नहीं कहते।
महापुरुष हुए काशीराम जी, उन्हें भारत रत्न तक नवाजा जाना चाह, हम कोई विरोध नहीं करते, ठीक है।
नहीं ठीक है साहब, महापुरुष तो हुए, ये बात ठीक है, लेकिन महापुरुषों को भारत रत्न नहीं दिया जाता। वो तो जो राष्ट्रीय सेवक हैं, जैसे खेल रत्न में भारत रत्न आता है, सचिन तेंदु तेंदुलकर ऐसे पहले खिलाड़ी हैं जिनको भारत रत्न से नवाजा गया, तो अटल बिहारी जी रहे, उनको भी भारत रत्न से नवाजा गया। तो भारत रत्न की मांग मायावती जी ने अगर उठाई है, बीएसपी के जो रहे हैं उनको भारत रत्न मिलना चाहिए या नहीं?
भाई हम किसी का विरोध क्यों करें, मिलना चाह हम किसी इसमें नहीं मिलना चाह, सब हकदार है मैं भी। एक एक उसके पार्टी के संस्थापक है मैं, और अच्छा रहा उनका तो ठीक है, उनका वो थोड़ा विरोध करे, विरोध नहीं करते उनका, उन्हें ये सम्मान मिलना चाह।
समर्थन में है मायावती जी।
हाँ, समर, समर्थक में, समर्थन में।
अच्छा चलो, भारत रत्न से जुड़ी तो बात हो गई चौधरी साहब। तेरह लगभग तेरह महीने दिल्ली में किसानों का धरना चला। यही वो बीजेपी सरकार है जिन्होंने आज किसानों के मसीहा को भारत रत्न दिया है। लेकिन आपको लगता है कि जब टिकैत साहब वहाँ पर बैठे थे दिल्ली में, उनकी आंखों में आंसू थे, तो रात के समय जयंत चौधरी के पिताजी अजीत चौधरी जी वहाँ पर रात को पहुँचे थे, उन्होंने ही पूरा मोर्चा संभाला था। तो अब लगता है कि जब तो बीजेपी ने तेरह महीने नहीं सुनी, क्या अब अगर जयंत चौधरी बीजेपी में आ जाते हैं तब किसानों की सुनी जा सकती है?
भाई एक है बात जो पुराने में है, पुरानी बात हो जा, उन्हें दोहराने में क्या फ़ायदा, उसमें सुधार चाहना। हम लोग गए दस साल इस सरकार को हो गए, भतेरे उतार चढ़ाव आए, बहुत वो रही बातचीत, नुकसान नफे भी बहुत हुए, वो अलग बात है। पर देखो बड़ा तजर्बा भी नहीं होगा, ये नहीं सुलह मशवरा लेना चाह। लाल कृष्ण आडवाणी है इस पार्टी में, एक राजनाथ जी है जो हमारे बिल्कुल घर के आदमी है, उनका सम्मान बहुत सम्मान है।
हम्म हम्म
कोई उनके मन में, किसी के मन में कुछ हो बातचीत, हमें कोई वो नहीं। जो इस तरह के जो बुजुर्ग आदमी है उनका उनकी सुलह ले लेनी चाहिए, जिनके नाम पे भारतीय जनता पार्टी तिर रही है। ये नहीं है कोई किसी का भी कुछ भी बात हो, वहीं कहीं गोली चलवा दी, कहीं कुछ करवा दिया, कोई अदालत में मरवा दिया जिसके हाथ में रस्सी बंध रही हो और निकालस लाइव एनकाउंटर हो गया हो तो मार दिया हो तो इस वे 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 कौन से में मारे नहीं वहाँ से अतीक अहमद क्यों करे ऐसा काम, और कितना मरवा दिए, कितना मरवा दिए, बात तो सारी है भाई, ये नहीं ये नहीं बात है कि भाई कोई देखो नहीं खुल के बोले हमें क्या है, दोनों सगे भाई
किसका किसका ये किसका जिक्र है? ये बीजेपी ने मरवाया? नहीं नहीं, वो खुल के बोलिए जो भी बोलना है। हम्म
और दस बजे रात के दस बजे पुलिस उन्हें लहू फिरी और सरेआम पत्रकार मतलब लाइव चल रहा और वो चल रहा और उन्हें गोली तो उड़ा दिए गए हो, कहीं उनका लड़का मार दिया हो। मैं उस इस उसमें नहीं कह रहा कोई इसमें दूसरी उसमें लेकर चले भाई ये मुसलमानों के खिलाफ या भाजपा है या ये अच्छा काम कर रहा है। देखो गलत का तो गलत को तो गलत कहा जाएगा।
यानी कि आप ये चाहते हैं कि बदमाश थे तो उनको कानूनन रूप से सजा मिलती।
बदमाश तो हमारे हमारे साथ तो उन्होंने कोई बदमाशी नहीं करा कि बदमाशों के लिए अदालत है, अदालत उन्हें फांसी देती, अदालत उन्हें फांसी दो, एक अच्छा वो लगे।
हम्म।
मुकदमा चला, इतने दिन मुकदमा चला और अदालत ने वो उन्हें फांसी दे दी, वो एक अच्छा वो लगे, ठीक लगे। इस तरह तो, तो कहीं किसी की कोई अदालत की, कोई जजों की, कोई मान्य हाई कोर्ट की, मान्य सुप्रीम कोर्ट की कुछ भी जरूरत नहीं है। क्यों कर रहे हैं ऐसा काम?
हम्म।
ऐसा नहीं चाहता हूँ ना।
यानी कि अतीक अहमद और उसके भाई की हत्या बीजेपी ने कराई है।
और जी भी अब उत्तर प्रदेश में सरकार उनकी, केंद्र में उनकी, तो और कितना करवा दी और कोई और आगे करना।
ठीक है, ठीक है जी, मैं लौटूंगा आपके पास। बड़े मियाँ राम राम।
राम राम।
ये बताइए, जो टिकैत साहब कह रहे हैं कि भाई कानून व्यवस्था रही, बीजेपी ने जो अतीक अहमद है उसके भाई की हत्या करा दी, कैसा लग, कै, कैसा मानते हैं?
गलत मरवाया वो।
मरवाना नहीं चाहिए था।
नहीं, अदालत कहीं के नाम के है।
तो ये कैसे पता चला कि वो
अदालत कहीं के नाम, सरकार का नाम होगा, चाहे किसी ने मारा हो, सरकार का नाम होगा, सरकार का तो होगा कि मारा होगा।
नहीं, ये तो कंफर्म नहीं है कि मरवाया है।
अच्छा, पुलिस के भीतर कौन मार देगा और?
हम्म। अच्छा चलो, ये बात तो हो गई। भारत रत्न मिला है चौधरी साहब को, बहुत खुशी की बात है।
बहुत खुश, बड़ी खुशी की बात है, बहुत खुशी है।
और व्यक्तियाँ थोड़ा उनसे भी बात कर लेते हैं। बाबूजी, आप क्या कहेंगे, जैसा किसानों के मसीहा को भारत रत्न मिला है?
बढ़िया बात है।
बढ़िया होती तो फिर हंसते आप, हंस तो रहे नहीं, मुस्कुराहट तो चेहरे पर नहीं, क्या बात है, दिक्कत परेशानी तो नहीं कुछ?
हँसते रहे हँसते हंस रहे हाँ। नहीं नहीं ना कुछ नहीं।
अच्छा अच्छा ठीक है। हाँ जी, आप क्या कहेंगे जैसे चौधरी साहब को भारत रत्न मिला है?
बड़ी अच्छी खुशी की बात है जो है बड़ा बढ़िया करा है और भ्रष्टाचार पर भी जो है लगाम लगाम है जो है मोदी जी जो।
खुशी की बात। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ जी, राम राम, क्या हाल चाल?
राम राम बेटा। बहुत बढ़िया।
भारत रत्न से नवाजे गए चौधरी साहब,
हाँ जी अच्छी बात है। भारत रत्न से तो नवाजे गए पर पहले सरकार ने कोई काम सही सा तो लगना रहा हमने।
मतलब
पहले तो न्यू कहते कर्जे माफ़ करेंगे एक पुराना बैंक है सोसाइटी भूमि विकास किसान बिल्कुल दबे पड़े। उनका
तो अब जयंत जी जा तो रहे हैं बीजेपी में कि भाई मैं बीजेपी का दामन थाम लूंगा और किसानों की समस्या का समाधान होगा।
न्यू कहते साढ़े चार सौ का भाव देंगे ना साढ़े चार सौ का हुआ।
ठीक है ठीक है। एक व्यक्ति और मेरे साथ इनसे बात कर लेते हैं। राम राम जी, मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, वो कह रहे हैं कि भाई किसानों की जो समस्याएं थी वो जस की तस हैं अभी भी, तो जयंत चौधरी जी जा रहे हैं बीजेपी में, अगर चले जाते हैं तो उम्मीद है कि किसानों की समस्या का हल हो पाएगा?
कोई ज़्यादा आशा नहीं है जी। हम लोगों को ज़्यादा आशा नहीं इस चीज़ की क्योंकि वो इतना देखो जितना बड़ा उनको शेयर दिया जा रहा है उसमें क्या करेंगे वो? मतलब मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा किसी कोई समाधान निकालेंगे। और अपने आप में भाजपा जो है शक्तिशाली पार्टी है, वो अपने पुराने वादे ही पूरे कर देती, बहुत बड़ी बात थी।
हम्म।
भाई साढ़े चार सौ का रेट देना देंगे सत्ता में आ गए, उसके बाद जाट आरक्षण हुआ उसमें इन्होंने एक तरफा, आज तक भी मैं जेल में है लोग, क्यों नहीं अब तक जांच करा के? प्रधानमंत्री गृह मंत्री इन्होंने प्रतिनिधिमंडल गया जाट आरक्षण के लिए, उनको उन्होंने आश्वासन दिया कि हम तीन महीने के अंदर इसको जो है कर देंगे, आज तक तो कुछ नहीं हुआ। रही बात ये ये सम्मान देना अच्छी बात है, बहुत पहले दे देना था, और इनसे तो बहुत बहुत नीचे के लोगों को सम्मान दे दिया।
अच्छा,
भाई तेंदुलकर का समाज के लिए क्या रोल है बताइए, है कुछ?
राष्ट्रहित के तो लिए है ना।
नहीं राष्ट्र, अरे वो तो नेशनल गेम भी नहीं है। कितने देश देखते हैं cricket को, कितने देश, आठ से दस देश, दस या बारह देश होंगे, उसमें भी बहुत छोटे छोटे हैं। ये बताइए <clears throat> वो तो ओलंपिक में भी अब की बार सम्मिलित किया।
तो यानी कि सचिन तेंदुलकर को अगर नहीं देना चाहता है, ठीक है जी।
बिल्कुल नहीं देना चाहिए, बिल्कुल नहीं देना चाहिए ना। तो आप ये बताइए, आडवाणी जी को दिया, समाज के लिए आडवाणी जी का ठीक है होगा।
हम्म।
अरे चरण सिंह ने तो भूमि सुधार चरण सिंह ने किया, जमींदारी उन्मूलन किया, भूमि सुधार किया, बहुत कुछ किया। रही बात जाट, जाट नहीं, आप पूर्वांचल में चले, अरे गाजीपुर बॉर्डर है बिहार का, गाजीपुर में उनका सांसद जीतता था, आजमगढ़ में उनका सांसद जीतता था, जौनपुर में उनका सांसद जीतता था। क्यों जीतता था? वहाँ क्या जाट हैं? वो जाट नहीं खाली। और फिर उन्होंने तो इंटरकास्ट मैरिज को बढ़ावा दिया, उनकी बेटियां इंटरकास्ट मैरिज की, चरण सिंह की।
किन की?
भाई उन्होंने तो ये कहा कि जाति खत्म करो, नहीं किया इन्होंने।
हम्म।
क्यों नहीं किया भाई?
तो अभी तो आरक्षण का मुद्दा भी चल रहा है ओबीसी की।
तो उसको निपटाया क्यों नहीं वो?
जी।
अरे उसको निपटाना था भाई, एक कमेटी बना के उसको तत्काल निपटाना था, तीन महीने में निपटाना था।
निपटा नहीं गया। ठीक है, ठीक है। अच्छा चौधरी साहब, अभी जैसे ये बड़े मियाँ कह रहे थे कि भाई सारी उन्होंने इंटरकास्ट में शादी कराई चरण सिंह जी ने, आप कह रहे पोल मत खोलो सारी, ऐसी क्या पोल है? क्योंकि कांग्रेस की अगर मैं बात करूं और बीजेपी की, तो संसद में मुद्दा भी उठ रहा है, मोदी जी से उनकी जाति की बात की जा रही है।
भाई एक है बात, देखो विवाह शादी तो अपनी बिरादरी में ही अच्छा लगे। जिन्होंने साठ सत्तर लाख रुपए एक करोड़ रुपए अपने बच्चे पर खर्च कर दिए और वो शादी कर ले कहीं। हम माननीय सुप्रीम कोर्ट को तो चुनौती तो देते नहीं, पर उन्हें विचार करना चाह, जो वहाँ के जज है, जो सम्मानित जज है, उन्हें इस तरह का वो नहीं चाहता, फतवा जारी करना नहीं चाहता इस तरह की। फिर ये आदमी सम्मान में किसी का कत्ल करे, लड़कियों का कत्ल करे, कोई लड़कों का कत्ल करे, इस तरह तो वो नहीं, वो उन्हें सुरक्षा दी जा, सुरक्षा की गारंटी, क्यों ऐसा काम करो?
हम्म।
उन्हें ये चाह जो बिना माँ बाप की मर्जी के बिना शादी नहीं होनी चाहती। हम इसके खिलाफ है।
शादी अपनी जाति जाति में शादी होनी चाहिए, उसी में अच्छी लगे, उसी में शोभा रहे। और ये आदमी कर रहे, बताओ क्या करे।
ठीक है चौधरी साहब, बस आपसे एक लास्ट सवाल। मायावती के काशीराम जी को जो भारत रत्न देने की बात सामने आई है, उसका पूर्ण रूप से समर्थन करते हैं?
बढ़िया है, अच्छी है बात, ये तो सब बहुत बड़ा समूह है उनके साथ में और उन्हें मिलना चाह। मैं यह कहूँ सचिन तेंदुलकर को दिया, वो इन्होंने बताया बाबूजी ने, भाई वो तो कोई ऐसी वो नहीं है बात, खिलाड़ी था ठीक है, उसे हम उसका भी विरोध तो उसका भी नहीं करते, पर उसका तो बहुत ज़रूरी ज़रूरी है।
जरूर।
हाँ।
ठीक ठीक है चौधरी साहब, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, इस वक्त मैं जो भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं Naresh Tikait, उनके पास पहुंचा था, क्योंकि आज वर्तमान सरकार में मोदी जी द्वारा जो पूर्व प्रधानमंत्री रहे किसानों के मसीहा Chaudhary Charan Singh जी, उनको भारत रत्न देकर सम्मानित किया गया है और किसानों में और आम जनता में खुशी का माहौल है, लेकिन कहीं ना कहीं राजनीतिक पार्टियों में सियासत शुरू हो गई है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने काशीराम जी को भारत रत्न देने की बात उठाई है, तो अब बीजेपी के सामने ये बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि उधर चरण सिंह जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया, क्या अब काशीराम जी को भी भारत रत्न देकर सम्मानित किया जाएगा? शामली से अपने सहयोगी दीपक के साथ अमित शर्मा, News 24।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.